Hello students, welcome to my YouTube channel Disciple Nurture Point. आज की क्लास में हम लोग पढ़ेंगे prime numbers and its types. Prime number क्या होते हैं और उसके कितने टाइप्स होते हैं उनके बारे में आज इस वीडियो में हम जानेंगे। तो चलिए हम पहले लिख लेते हैं कि Prime number और उसके टाइप्स हैं क्या। ठीक है, Prime number Prime number क्या होता है ये अगर आपको जानना है तो आप मेरी पिछली वीडियो को चेक कर सकते हैं। ठीक है, वैसे तो हम इस वीडियो में बता देंगे, बट फिर भी अगर आपको डिटेल में जाना है कि जानना है कि Prime number क्या होता है तो आप मेरी वीडियो पुरानी वीडियो को देख सकते हैं। मैं उसका वीडियो वीडियो उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। फिलहाल Prime number कितने होते हैं, तो Prime number दो तरह के होते हैं। एक आपका होता है Co prime, ठीक है, और दूसरा होता है Twin prime. ये दो तरह के Prime numbers होते हैं। ठीक है, चलिए इन दोनों नंबर्स को हम समझते हैं। देखिए पहले हम समझ लेते हैं Prime number क्या होता है। तो Prime number ऐसा नंबर होता है जिसके केवल दो ही फैक्टर्स होते हैं, और वो दो फैक्टर्स कौन-कौन से होने चाहिए। पहला फैक्टर वन होना चाहिए और दूसरा फैक्टर नंबर इटसेल्फ होना चाहिए। मतलब अगर हमको एक नंबर ले लेते हैं, मान लीजिए हमारे पास फाइव है, तो फाइव जो नंबर है उसके अगर हम फैक्टर निकालें तो फैक्टर इसके कौन-कौन से होते हैं, वन होता है एंड फाइव होता है। इसके और कोई फैक्टर नहीं होते हैं। फैक्टर क्या होते हैं बच्चों, जो इस नंबर को डिवाइड करते हैं वो फैक्टर होते हैं। ठीक है, तो ये वन, इस नम, ये नंबर वन से भी डिवाइड हो जाएगा और फाइव से तो डिवाइड होगा ही होगा। ठीक है, तो जिसके दो ही फैक्टर सिर्फ होते हैं और उनमें उन दो फैक्टर्स में से वन और नंबर इटसेल्फ होना चाहिए, तो ऐसा नंबर क्या होता है, Prime number होता है। अब देखिए Co prime क्या होता है, तो Co prime बच्चों क्या होते हैं कि ऐसे दो नंबर्स जिनका कॉमन फैक्टर वन हो, जिनका कॉमन फैक्टर सिर्फ वन आए, उस उन दो नंबर्स को हम बोलेंगे Co prime numbers हैं वो। ठीक है, एग्जाम्पल के लिए हम मान लेते हैं, सपोज कीजिए हमारे पास एक थ्री है और एक फाइव है। ठीक है, ये दो नंबर्स हैं हमारे पास। अब इन दो नंबर्स का अगर हम फैक्टर करें, चलिए हम इनको फैक्टर करते हैं, तो इनके फैक्टर आएंगे वन आएगा, थ्री आएगा, और फाइव के अगर हम फैक्टर करेंगे तो वन आएगा, फाइव आएगा। ठीक है, तो इनमें देख रहे होंगे आप कॉमन फैक्टर क्या है, सिर्फ और सिर्फ वन है। तो अगर ऐसे नंबर्स, ऐसे दो नंबर्स जिनका कॉमन फैक्टर वन आएगा, वो नंबर्स Co prime होंगे। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर आप नोटिस कर रहे हो कि दोनों की दोनों नंबर्स Prime number हैं, बट ऐसा इसमें नहीं है। इसमें एक नंबर प्राइम भी हो सकता है और दूसरा कोई दूसरा नंबर भी हो सकता है। जैसे अब मान लीजिए हमारे पास एक थ्री नंबर है और एक हमारे पास जो नंबर है वो मान लीजिए हमारे पास एट है। ठीक है, एक थ्री है और एक एट है। तो देखिए थ्री के अगर हम फैक्टर करें तो वन और थ्री मिलेंगे, जबकि एट के फैक्टर करेंगे तो वन मिलेगा, टू मिलेगा, फोर मिलेगा एंड एट मिलेगा, इतने फैक्टर्स मिलेंगे। बट आप अगर देख रहे हो, नोटिस कर रहे हो, तो इनमें कॉमन फैक्टर कौन सा है, कॉमन फैक्टर सिर्फ और सिर्फ वन है। तो ये दो नंबर्स भी Co prime number कहलाएंगे। इव-, इवन दो इसमें एट क्या है, एक कॉम्पोसाइट नंबर है, बट फिर भी ये दो नंबर्स आपस में को Prime numbers कहलाएंगे क्योंकि इनका जो कॉमन फैक्टर है वो वन है। तो को प्राइम क्या होते हैं बच्चों, दो नंबर्स जिनका फैक्टर करें और फैक्टर करने के बाद उनका जो कॉमन फैक्टर हो वो वन मिले, तो वो दो नंबर्स को Prime numbers कहलाते हैं। ठीक है, अब हम बात करते हैं Twin prime. तो Twin prime क्या होते हैं, ऐसे दो नंबर्स, ऐसे दो Prime numbers. अब इसमें ये ध्यान रखिएगा, इसमें दोनों Prime numbers होंगे। ठीक, इसमें एक देखिए प्राइम है, एक कॉम्पोसाइट भी हो सकता है, बट इसमें Twin prime में क्या होंगे, दोनों नंबर्स Prime number होंगे। तो ऐसे दो नंबर्स जिनका अगर हम डिफरेंस निकालें तो डिफरेंस टू आना चाहिए। डिफरेंस मतलब उनको अगर हम सब्ट्रैक्ट करें, देखिए जैसे हम मान लीजिए हमारे पास एक नंबर है थ्री है एंड फाइव है, ठीक है, ये दो नंबर्स हैं, एक पेयर है, दोनों ही नंबर्स Prime numbers हैं। अब इन दोनों Prime numbers का अगर हम डिफरेंस निकालें तो चलिए डिफरेंस अगर हम निकालें तो डिफरेंस मतलब क्या होगा, बड़े में से छोटे को माइनस करना, डिफरेंस मतलब होता है माइनस करना। तो फाइव माइनस थ्री करेंगे तो हमें क्या मिलेगा बच्चों, टू मिलेगा। मतलब ये दोनों प्राइम, ये दो, दो, दो Prime numbers हैं, ये दो Prime numbers क्या कहलाएंगे, Twin prime कहलाएंगे। ठीक, क्योंकि इनका डिफरेंस कितना आया है, टू आया है। तो ऐसे दो Prime numbers जिनका डिफरेंस टू आएगा वो दोनों नंबर्स क्या कहलाएंगे, Twin prime कहलाएंगे। इसी तरह से आप एक और एग्जांपल देख सकते हैं, five and seven. Five and seven में भी देखेंगे तो सेवन माइनस फाइव करेंगे फिर भी आपको कितना मिलेगा, टू मिलेगा। ऐसे बहुत सारे मिल सकते हैं, इलेवन कॉमा थर्टीन मिल जाएगा, ठीक है, एंड सेवनटीन कॉमा नाइनटीन मिल सकता है, और भी बहुत सारे मिल जाएंगे नंबर्स। ठीक है, तो ये जितने भी आपको नंबर्स इस तरह के मिलेंगे वो सब के सब Twin prime कहलाएंगे। I hope आपको Prime number और उसके टाइप्स समझ में आ गए होंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर हमारे नए हों तो चैनल को सब्सक्राइब करें। हम आपसे फिर मिलेंगे एक नई और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए keep smiling, keep learning. Till then, good bye.